नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube channel में। आज हम पढ़ेंगे कक्षा दसवीं विषय-हिंदी दूसरी इकाई दसवां पाठ Budhi Kaki. इस पाठ का Swadhyay श्रवणीय। बड़ों से ऐसी कहानी सुनिए जिसके आखिरी हिस्से में कठिन परिस्थितियों से जीतने का संदेश मिल रहा हो। उत्तर, एक बार मेरी दादी ने मुझे एक मेंढक की कहानी सुनाई थी जो मुझे बेहद अच्छी लगी थी कि कैसे एक छोटे से जीव ने अपने लगातार प्रयास से कठिन परिस्थिति से बाहर निकलने की कोशिश की। आओ उस कहानी के बारे में जानते हैं। एक बार एक मेंढक दूध की बाल्टी में गिर गया। मेंढक बार बार उछलकर बाल्टी से बाहर निकलने का प्रयास कर रहा था, लेकिन वह हर बार असफल हो जाता था। मेंढक बाहर निकलने के लिए दूध की बाल्टी में उछल कूद करता रहा। इस तरह करते करते कई घंटे बीत गए, लेकिन वह बाहर नहीं निकल पाया। लेकिन वह लगातार कोशिश करता रहा। मेंढक ने दूध की बाल्टी में इतनी बार उछल कूद किया कि दूध से मक्खन अलग होकर इकट्ठा हो गया, जिस पर मेंढक उछलकर बैठ गया, जिससे उसको काफ़ी राहत मिली। मक्खन दूध में तैर रहा था क्योंकि वह डूब नहीं सकता था। मेंढक आसानी से उछलकर बाल्टी से बाहर निकल गया। मेंढक अपने लगातार प्रयास से कठिन परिस्थिति से जीत गया। संभाषणीय। वृद्धाश्रम के बारे में जानकारी इकट्ठा करके चर्चा कीजिए। उत्तर, वृद्धाश्रम एक सामाजिक सुविधा है जो वृद्ध लोगों के लिए बनाई गई है। यह उनके लिए आवश्यक सुविधाओं के साथ सुखद और सुरक्षित एक स्थान प्रदान करता है, जैसे कि कमरे, खाने पीने, स्वास्थ्य सुविधाएँ, सामाजिक संगठन और अधिकांश मामले में कर्मचारियों की सहायता। वृद्धाश्रम के लिए प्रवेश की शर्तें भिन्न भिन्न हो सकती है। कुछ के लिए आयु सीमा भी हो सकती है। लेखनीय। भारतीय कुटुंब व्यवस्था पर भाषण के मुद्दे लिखिए।
भारत में परिवार संस्था का अस्तित्व अत्यंत प्राचीन काल से ही विद्यमान रहा है। आर्यों के प्राचीनतम ग्रंथ ऋग्वेद से इस संस्था के स्वरूप पर प्रकाश पड़ता है। ज्ञात होता है कि पूर्व वैदिक काल में संयुक्त परिवार की प्रथा थी, जिसमें माता पिता, पति पत्नी, भाई बहन, पुत्र पुत्री आदि के साथ ही साथ अन्य संबंधी भी निवास करते थे। वे सब एक ही घर में रहते थे, साथ साथ भोजन करते थे, एक धर्म का पालन करते थे तथा परिवार की संपत्ति पर सभी का अधिकार होता था। परिवार पितृसत्तात्मक होता था। इसमें पिता परिवार का निरंकुश शासक होता था तथा सभी सदस्यों को उसकी आज्ञाओं का पालन अनिवार्य रूप से करना होता था। ऐसा पता चला है कि संयुक्त परिवार में चार पीढ़ियों तक के सदस्य रहते थे। पिता का परिवार के सदस्यों पर असीमित अधिकार होता था। सामान्यतः पिता तथा पारिवारिक सदस्यों के संबंध सौहार्दपूर्ण हुआ करते थे तथा पिता उनका पालन पोषण, देख रेख, शिक्षा दीक्षा, सुरक्षा आदि का समुचित प्रबंध करता था। गृह सूत्रों में भी बड़े बड़े परिवारों का उल्लेख मिलता है। यही बड़े और संयुक्त परिवार भारतीय संस्कृति की विशेषताएं होती थी। पठनीय चलती फिरती पाठशाला उपक्रम के बारे में जानकारी इकट्ठा करके पढ़िए और सुनाइए। उत्तर, चलती फिरती पाठशाला शैक्षिक पहल है जिनका उद्देश्य शिक्षा को सीधे उनके दरवाजे तक पहुंचाकर हाशिए पर या वंचित समुदायों को सीखने के अवसर प्रदान करना है। ये स्कूल अक्सर औपचारिक शिक्षा तक सीमित पहुंच वाले क्षेत्रों में संचालित होते हैं। उन बच्चों की देखभाल के लिए जिन्हें पारंपरिक स्कूलों में जाने में बाधाएं आती है, उन्हें बाधाओं का सामना करना पड़ सकता है। वे आमतौर पर कक्षा का माहौल बनाने, बुनियादी शिक्षा और कभी कभी स्वास्थ्य देखभाल और पोषण जैसी अतिरिक्त सेवाएं प्रदान करने के लिए विशेष रूप से सुसज्जित वाहनों या चल संरचनाओं का उपयोग करते हैं। मोबाइल स्कूल शैक्षिक असमानताओं को दूर करने और समावेशी शिक्षा को बढ़ावा देने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। यह सुनिश्चित करते हुए कि दूर दराज या वंचित क्षेत्रों के बच्चों को आवश्यक ज्ञान और कौशल तक पहुंच हो।
अब हम मुड़ेंगे Swadhyay की ओर। सूचना के अनुसार कृतियाँ कीजिए। पहला, स्वभाव के आधार पर पात्र का नाम क्रोधी और क्रोधी स्वभाव की थी रूपा। दूसरा है लालची। लालची स्वभाव का कौन था? तो लालची स्वभाव का था बुद्धिराम। शरारती शरारती थे दोनों लड़के। और स्नेहिल स्नेहिल थी लाडली। दूसरी कृति कृति पूर्ण कीजिए। Budhi Kaki को ललचाने वाले व्यंजन और वे व्यंजन है पूड़िया, कचौड़िया, रायता और मसालेदार तरकारी। तीसरी कृति, बुद्धिराम का काकी के प्रति दुर्व्यवहार दर्शाने वाली चार बातें। संपत्ति अपने नाम लिखवाते समय बुद्धिराम द्वारा बड़े बड़े वादे किए जाना। दूसरा, Budhi Kaki को भरपेट खाना न खिलाना। बुद्धिराम द्वारा मेहमानों के बीच से Budhi Kaki को निर निर्दयता पूर्वक कोठरी में ले जाना। और चौथा, सबका खाना होने के बाद भी Budhi Kaki को खाने के लिए न पूछना। यह चार बातें दुर्व्यवहार दर्शाती है। चौथी कृति, कारण लिखिए। पहला, Budhi Kaki ने भतीजे के नाम सारी संपत्ति लिख दी। इसका कारण है कि Budhi Kaki के परिवार में उनके भतीजे के सिवाय अब कोई नहीं बचा था, इसलिए उन्हें अपनी सारी संपत्ति अपने भतीजे के नाम करनी पड़ी। इसलिए Budhi Kaki ने भतीजे के नाम सारी संपत्ति लिख दी। दूसरा, लाडली ने पुड़िया छिपाकर रखी। कारण, लाडली उन पुड़ियों को अपने Budhi Kaki को, अपनी दादी को खिलाना चाहती थी, इसलिए उसने पुड़िया छिपा कर रखी। तीसरा, बुद्धिराम ने काकी को अंधेरी कोठरी कोठरी में धम से पटक दिया। कारण, Budhi Kaki रेंगती हुई मेहमानों के बीच आ पहुँची थी, जो मेहमान वहाँ भोजन कर रहे थे। उन्हें देख कई लोग चौंक कर खड़े हुए। यह देख बुद्धिराम को गुस्सा आया और उन्होंने काकी को वहाँ से उठाकर अंधेरी कोठरी में धम से पटक दिया।
चौथी कृति, अंग्रेजी पढ़े नवयुवक उदासीन थे, कारण वे गंवार मंडली में बोलना अथवा सम्मिलित होना अपने सम्मान, अपनी प्रतिष्ठा के प्रतिकूल समझते थे, इसीलिए अंग्रेजी पढ़े नवयुवक उदासीन थे। पांचवी कृति, सूचना के अनुसार शब्द में परिवर्तन कीजिए और केंद्र बिंदु में है शब्द बच्चा। बच्चा शब्द का विलोम वह होता है बूढ़ा। लिंग बच्ची, पर्यायवाची बालक या लड़का, बहुवचन बच्चे। अभिव्यक्ति, बुजुर्ग आदर सम्मान के पात्र होते हैं, दया के नहीं। इस सुवचन पर अपने विचार लिखिए। हमें यह बात याद रखनी चाहिए कि आज जो व्यक्ति बुजुर्ग है वह हमेशा बूढ़ा और असहाय नहीं था, वह भी पहले युवा था। उसने अपने परिवार का पालन पोषण और उसकी देखरेख की थी। उसने तरह तरह की समस्याओं का सामना किया था और उन्हें अपने तरीके से हल किया था। उसे जीवन जीने का अनुभव है, लेकिन वृद्ध हो जाने पर किसी किसी परिवार में बुजुर्गों को किनारे कर दिया जाता है। उनकी सलाह या सुझाव को कोई महत्व नहीं दिया जाता। इस तरह के व्यवहार से बुजुर्गों को अपने सम्मान पर ठेस लगती महसूस होती है। किसी किसी परिवार में तो बुजुर्गों के खाने पीने की भी किसी को चिंता नहीं रहती। घर के लोग अपने में मगन रहते हैं और बुजुर्गों का कोई ख्याल नहीं रखता। बुजुर्गों को खाने पीने के लिए उनका मुंह ताकना पड़ता है। हमें यह बात नहीं भूलनी चाहिए कि हम इन बुजुर्गों की संतान हैं। उनको पर्याप्त सम्मान देना और उनकी हर प्रकार से देखरेख करना हमारा फ़र्ज़ है। बुजुर्गों की प्रसन्नता और उनके आशीर्वाद से ही परिवार फूलता फलता और खुशहाल रहता है। इसीलिए बुजुर्गों को हमें सदा आदर सम्मान देना चाहिए और उनकी देखरेख करनी चाहिए। भाषा बिंदु पहला, निम्नलिखित क्रियाओं के प्रथम तथा द्वितीय प्रेरणार्थक रूप लिखिए। पहली मूल क्रिया है भूलना। प्रथम प्रेरणार्थक रूप भुलाना, द्वितीय प्रेरणार्थक रूप भुलवाना। दूसरा पीसना।
प्रथम प्रेरणार्थक रूप पिसाना, द्वितीय प्रेरणार्थक रूप पिसवाना। तीसरी मूल क्रिया है मांगना। प्रथम प्रेरणार्थक रूप मंगाना, द्वितीय प्रेरणार्थक रूप मंगवाना। चौथी मूल क्रिया है तोड़ना। प्रथम प्रेरणार्थक रूप तुड़ाना और द्वितीय प्रेरणार्थक रूप तुड़वाना। पांचवी मूल क्रिया है बेचना। प्रथम प्रेरणार्थक रूप बेचाना, द्वितीय प्रेरणार्थक रूप बेचवाना। छठवीं मूल क्रिया है कहना। प्रथम प्रेरणार्थक रूप कहाना या कहलाना और द्वितीय प्रेरणार्थक रूप है कहवाना या कहलवाना। सातवीं मूल क्रिया नहाना। प्रथम प्रेरणार्थक रूप नहलाना, द्वितीय प्रेरणार्थक रूप नहवाना या नहलवाना। आठवीं मूल क्रिया खेलना। प्रथम प्रेरणार्थक रूप खिलाना, द्वितीय प्रेरणार्थक रूप खिलवाना। नौवीं मूल क्रिया खाना। प्रथम प्रेरणार्थक रूप खिलाना और द्वितीय प्रेरणार्थक रूप खिलवाना। दसवीं मूल क्रिया है फैलना। प्रथम प्रेरणार्थक रूप फैलाना और द्वितीय प्रेरणार्थक रूप फैलवाना। ग्यारहवीं मूल क्रिया है बैठना। प्रथम प्रेरणार्थक रूप बैठाना और द्वितीय प्रेरणार्थक रूप है बैठवाना। बारहवीं मूल क्रिया लिखना। प्रथम प्रेरणार्थक रूप लिखाना, द्वितीय प्रेरणार्थक रूप लिखवाना। तेरहवीं मूल क्रिया जुटना। प्रथम प्रेरणार्थक रूप जुटाना, द्वितीय प्रेरणार्थक रूप जुटवाना। चौदहवीं मूल क्रिया है दौड़ना। प्रथम प्रेरणार्थक रूप दौड़ाना, द्वितीय प्रेरणार्थक रूप दौड़वाना। पंद्रहवीं मूल क्रिया है देखना। प्रथम प्रेरणार्थक रूप दिखाना, द्वितीय प्रेरणार्थक रूप दिखवाना। सोलहवीं मूल क्रिया है जीना। प्रथम प्रेरणार्थक रूप जिलाना, द्वितीय प्रेरणार्थक रूप जिलवाना। दूसरी कृति पठित पाठों से किन्हीं दस मूल क्रियाओं का चयन करके उनके प्रथम तथा द्वितीय प्रेरणार्थक रूप निम्न तालिका में लिखिए। पहली मूल क्रिया है करना।
प्रथम प्रेरणार्थक रूप है कराना और द्वितीय प्रेरणार्थक रूप है करवाना। दूसरी मूल क्रिया है चलना। प्रथम प्रेरणार्थक रूप चलाना, द्वितीय प्रेरणार्थक रूप चलवाना। तीसरी मूल क्रिया है बोलना। प्रथम प्रेरणार्थक रूप बुलाना, द्वितीय प्रेरणार्थक रूप बुलवाना। चौथी मूल क्रिया है लगना। प्रथम प्रेरणार्थक रूप लगाना, द्वितीय प्रेरणार्थक रूप लगवाना। पांचवी मूल क्रिया है पीना। प्रथम प्रेरणार्थक रूप पिलाना, द्वितीय प्रेरणार्थक रूप पिलवाना। छठवीं मूल क्रिया है रखना। प्रथम प्रेरणार्थक रूप रखाना, द्वितीय प्रेरणार्थक रूप रखवाना। सातवीं मूल क्रिया है घुसना। प्रथम प्रेरणार्थक रूप घुसाना और द्वितीय प्रेरणार्थक रूप घुसवाना। आठवीं मूल क्रिया है ढूंढना। प्रथम प्रेरणार्थक रूप ढूंढाना और द्वितीय प्रेरणार्थक रूप ढूंढवाना। नौवीं मूल क्रिया है पीना। प्रथम प्रेरणार्थक रूप पिलाना और द्वितीय प्रेरणार्थक रूप पिलवाना। दसवीं मूल क्रिया है देना। प्रथम प्रेरणार्थक रूप दिलाना, द्वितीय प्रेरणार्थक रूप दिलवाना। उपयोजित लेखन। मेरा प्रिय वैज्ञानिक विषय पर निबंध लेखन कीजिए। विश्व में किसी देश की तरक्की का श्रेय वैज्ञानिक को जाता है। उनके अनेक आविष्कारों द्वारा मानव का जीवन सरल और आरामदायक बीतता है। इस संसार में अनेक क्षेत्र में आविष्कार करने वाले एक से बढ़कर एक वैज्ञानिक हुए हैं। इन्हीं आविष्कारों से आज कई देश तरक्की के शिखर पर खड़े हैं। सबकी उपलब्धियों का अपना अपना महत्व है, परंतु जिस वैज्ञानिक की उपलब्धियों ने मुझे सबसे अधिक प्रभावित किया है, जिससे कि वे मेरे प्रिय वैज्ञानिक बने, मेरे प्रिय वैज्ञानिक थॉमस अल्वा एडिसन है। थॉमस अल्वा एडिसन का जन्म 11 फरवरी अठारह को अमेरिका के ओहियो राज्य के मिलान नगर में हुआ था। वे बचपन से ही जिज्ञासु स्वभाव के थे। वैज्ञानिक प्रयोगों की धुन उन्हें बचपन से ही थी। स्कूल की पढ़ाई में मन न लगा तो माँ के प्रोत्साहन से वे घर में ही छोटे छोटे प्रयोग करने लगे। बारह वर्ष की आयु में उन्होंने ट्रेन में अखबार बेचना शुरू किया। प्रयोगों की दिलचस्पी वहाँ भी उनको थी। ट्रेन का डिब्बा ही उनकी प्रयोगशाला बन गया। धीरे धीरे एडिसन के प्रयोग सफल होने लगे। उन्होंने उस समय प्रचलित तार यंत्र में कई सुधार किए। टेलीफोन का मूल आविष्कार तो ग्राहम बेल ने किया था, पर उसमें कुछ कमियाँ थी। उन कमियों को एडिसन ने दूर किया। टेलीफोन को वर्तमान रूप देने वाले एडिसन ही थे। ट्रेनों का समय दर्शाने वाला इंडिकेटर भी उन्होंने बनाया था। उनका सबसे महत्वपूर्ण आविष्कार है बिजली के बल्बों में विद्युत धारा प्रवाहित करना। जिस विद्युत ने आज हमारे जीवन में तरह तरह की सुविधाएँ प्रदान की है, उसके आविष्कार का सारा श्रेय एडिसन को ही है। मनोरंजन की दुनिया में क्रांति लाने वाले सिनेमा के प्रोजेक्टर का आविष्कार भी एडिसन ने ही किया था। एडिसन के आविष्कारों ने हमारे जीवन को अनेक सुख सुविधाओं से संपन्न बनाया है। जीवन का कोई ऐसा क्षेत्र नहीं जिसमें उनका कोई योगदान न हो। उन्होंने छोटे बड़े लगभग चौदह सौ आविष्कार किए हैं। अपने आविष्कारों के द्वारा इस युग पर उन्होंने अपने वैज्ञानिक का जलवा दिखाया है। इसीलिए वे मेरे प्रिय वैज्ञानिक हैं। एडिसन के जीवन का सबसे बड़ा संदेश है निरंतर परिश्रम। वे मानते थे कि उनकी सफलता में एक प्रतिशत हिस्सा भाग्य का और और बाकी बचे प्रतिशत हिस्सा उनके कठोर परिश्रम का है। सचमुच थॉमस अल्वा एडिसन एक महान वैज्ञानिक थे। 18 अक्टूबर 1931 को चौरासी वर्ष की उम्र में विज्ञान के इस जादूगर ने विश्व से सदा के लिए विदा ली। आज उनके अनेक आविष्कारों के वजह से मानव का जीवन सरल बन गया है। उनके कठोर परिश्रम ने आज विश्व को उजालों से भर दिया है। सचमुच मेरे सबसे प्रिय वैज्ञानिक एडिसन ही है। यह हमारा Swadhyay पूरा हुआ। हिंदी विषय और भी विषयों की वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें। यदि आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, अपने मित्र सहेलियों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। कोई प्रतिक्रिया हो, सुझाव हो या हमारा यह वीडियो आपको कैसा लगा यह ज़रूर बताएँ और कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। यह वीडियो अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। Thank you, thanks a lot.